हेलो दोस्तों, मेरी आज की कहानी है खाली हांथ कैसे लौटा दें। एक बार महाराज रणजीत सिंह कहीं जा रहे थे कि सामने से एक ईंट आकर उन्हें लगी। सिपाहियों ने चारों ओर नजर दौड़ाई तो एक बुढ़िया दिखाई दी। उसे गिरफ्तार करके महाराज के सामने हाजिर किया गया। बुढ़िया महाराज को देखते ही डर के मारे कांप उठी। बोली, सरकार, मेरा बच्चा कल से भूखा था, घर में खाने को कुछ ना था। पेड़ पर पत्थर मार रही थी कि कुछ बेर तोड़कर उसे खिलाऊं, किंतु वह पत्थर भूल से आपको आ लगा। मैं बेगुनाह हूँ, सरकार मुझे क्षमा किया जाए। महाराज ने कुछ देर सोचा और फिर बोले, बुढ़िया को एक हजार रुपया देकर ससम्मान छोड़ दिया जाए। यह सुन सारे कर्मचारी स्तंभित रह गए। आखिर एक ने पूछ ही लिया, महाराज, जिसे दंड मिलना चाहिए उसे रुपये दिए जाएंगे? रणजीत सिंह बोले, यदि निर्जीव वृक्ष पत्थर लगने पर मीठा फल देता है तो पंजाब का महाराज उसे खाली हाथ कैसे लौटा। Thank you दोस्तों, अगर मेरी कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए।